हाली में पूरे देश ने देखा कैसे हमारी महिला हौकी टीम ने राश्ट का एक बार फिर गौरव बढ़ाया प्रधान मंत्री नरेंद्र भाई मोदी ने देश भर में एक हजार से ज़ादा खेलो इंडिया सेंटर्स की स्थापना के माध्यम से स्पोर्ट्स की इस कौशल को आगे बढ़ाने में अभूत पूर्व योगदान दिया है मोदी सरकार के टॉप स्कीम के चलते आज 300 से भी ज़ादा खिलाडी जो इस स्कीम का अभिन अंग है आगामी आठ वर्ष तक सालाना पांच लाख रुपे की सुविधा पा रहे हैं ताकि उनके स्पोर्टिंग स्किल को भारत सरकार सहीयोग दे सके इसी सहीयोग के चलते आप सबने देखा भारत का उलिम्पिक्स में प्रदर्शन जब हिंदुस्तान के इतिहास का पहला गोल्ड मेडल एथलेटिक्स में हिंदुस्तान ने प्राप्ट किया मात्र यही नहीं बलकि प्राउलिम्पिक्स में 19 मेडल इस बात का संकेत है कि हमारे दिव्यांग नौजवान भी अपने हुनर को प्रस्तुत करके राष्ट का सम्मान बढ़ा सकते हैं अजया प्राप्ट